आप सभी का स्वागत करते हैं नीज लाइब में दोस्तों बैश फीक उच शीक्षा विश्टेशक यानि कि क्वैक्वेंली शामन्स कीवेस जो हर साल दुनिया भर के बीश्यू विद्याले और संस्थानों की रैंकिंग लिस्ट जारे करता है इनमें एशिया, एउरोप और उ आये जानते हैं कि इंजिनिंग की पढ़ाई के मामले में भारत की की इनवर्स्टीश को जो QS वर्ल्ड रैंकिंग लिस्ट में सामिल किया गया था और दुनिया भर के संस्थानों के बीच भारतिय विश्यू विश्यू विद्यालों की क्या रैंकिंग है और आज हम आपटन इंजिनिंग विश्यू विद्यालों के नाम और वर्ल्ड रैंकिंग की शर्चा करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों पहले अगर नमर भी बात करता हूं तो आये टी बैंगलोर है इंजिनिंग इंस्यूट ऑफ साइंस बैंगलोर यानि की IIIC QS वर् बंबे हैं दुनिया के टॉप 10 भारतिय संस्थानों के लिड में इंडियन इंस्यूट आफ टेकनिलोजी यानि की IHEB बंबे दुसरा स्थान है इसे 172 वी रैंकिंग और 46.7 ओवरॉल इश्कोर मिला हुआ है IHE Delhi QS World University रैंकिंग 23 में जगह पाने वाला तिसरा संथान इंडियन इंस्यूट आफ टेकनिलोजी यानि की दिल्ली है इसे IHEB बंबे से दो कम इश्कोर के साथ 174 अस्थान पर रखा गया है और इसका जो इश्कोर है वो 46.5 है चोथे पॉइंच के बात करता हूँ तो IHEB मदरास है IHEB दिल्ली के बाद लगबग 75 संथानों के बाद इंडियन इंस्यूट आफ टेकनिलोजी मदरास चोथा भारते संथान है और इसे 38.6 स्कोर के साथ 250 में रैंक मिली है इसके लावा अगर मैं बात करता हूँ तो IIT कानपूर है इंडियन इंस्यूट आफ टेकनलोजी IIT कानपूर को कीवस वर्ल इनिवर्स्टी रैंकिंग में 2023 में 244 संथान मिला है जबकि इस लिस्ट में पाचवा भारती संस्थान है वह अगर मैं बात करता हूँ तो छटे नमर पर I.A.T. खडगपुर है इंडिन इंस्टीट आफ टेकनलोजी यानि कि खडगपुर दुनिया में भारत का छटमा संस्थान है और इसे 37.2 ओबरॉल स्कोर के साथ 277 रैंक मिली है इसके लावा अगला नाम आता है I.A.T. रूटक का जून में जारे हुई कि उस्टीट आफ टेकनलोजी इंडिन इंस्टीट आफ टेकनलोजी गुहार्टी को 29.1 ओबरॉल स्कोर के साथ 314 वी अस्थान पर रखा गया है इसके लावा नाम आता है I.A.T. इंडूर का इंडिन इंस्टीट आफ टेकनलोजी इंडूर के इस ल वर्ल्ड इंवर्स्टी रांकिंग 2023 में डिल्ली इंवर्स्टी को 501 से 530 रांक में लिए है टॉप 10 भाते संस्थानों में ये 10 हुए पैजान परहत दोस्तों जो भी एंजिरिंग की पढ़ाई करते हैं उनके लिए ये संस्थान का पूरे देश में क्या रेंकिंग है उसकी जानकारी कैसी लगी कमेंट वाक्स में बताइएगा ठीक है ताने बाद